नमस्ते बच्चों, आज आप सबका स्वागत है कक्षा थ्री में। आज हम पढ़ने वाले हैं bhudhibal shrest hai। पाठ परिचय। बड़ी मुसीबत को सामने देखकर घबराना सामान्य बात है, परंतु टीपू नामक गधा बाघ को सामने देखकर भी नहीं घबराया। उसने बुद्धि का प्रयोग कर कैसे अपनी जान बचाई, आइए इस कहानी में देखेंगे गधे ने किस तरह अपना जान बचाई। यहाँ पर एक गधा है, तो ये नंदनवन बाग में गधा घास चर रहा था, हरी हरी घास चर रहा था। घास बहुत नरम थी और इस गधे का नाम था टीपू। टीपू नाम का गधा नंदनवन में घास चर रहा था और सामने, अ, बाघ को देखकर उसका होश उड़ जाता है, यानी घबरा जाता है। अगर हम भी सामने बाघ को देखेंगे तो हम भी घबरा जाएँगे, है ना। उसी तरह गधा भी सामने शेर बाघ को देखकर वो डर जाता है। डर जाने के बाद उसने क्या किया, आइए देखेंगे। तो बाघ अपनी चमकती आँखों से उसे घूर रहा था। टीपू तो समझ गया कि वह क्या चाहता है। बाघ उसे मारकर खा जाना चाहता था, लेकिन भागना असंभव था। भाग, बाघ तो गधे से ते-, गधे से भी तेजी से दौड़ता है, उसे पता था उसे भागना असंभव था। तो इसलिए गधे ने एक योजना बनाई। क्या योजना बनाई? वह एक पैर से लंगड़ कर चलने लगा। बाघ उसे गौर से देख रहा था। बाघ ने उससे पूछा, क्या बात है भाई, लंगड़ा कर क्यों चल रहा है?
तो गधे ने जवाब दिया, क्या बताऊं सरकार, यह पेट बड़ी बुरी चीज है। कल मैं पहाड़ी पर घास चर रहा था, तभी मुझे नीचे एक जगह हरी घास दिखाई दी। मेरे मन में लालच आ गया, बिना सोचे समझे मैं नीचे उतर गया। एक पत्थर पर मेरा पैर फिसल गया और मैं सीधा झाड़ी में जाकर गिरा। झाड़ी में बहुत कांटे थे, उनमें से एक कांटा मेरे पैर में घुस गया। वह बहुत नुकीला और मोटा कांटा था। मुझे बहुत ज़्यादा कष्ट हो रहा है, मेरी जान निकली जा रही है। तो इस तरह गधे ने बाघ को बताया। तू तो बहुत परेशान है भाई, गधे ने कहा, तू तो बहुत परेशान है भाई, मैं तेरी परेशानी अवश्य दूर करूँगा। मेरी भूख भी मिट जाएगी और तू भी आराम पा जाएगा। तो गधे ने कहा, अगर आप इस तरह करोगे आपकी बड़ी कृपा होगी। लेकिन बाघ को आश्चर्य हुआ, ये क्या है, डरने की बजाय ये तो बहुत खुश हो रहा है, इसे तो थोड़ा सा भी भय नहीं है। तो इसके बाद जो कांटा चुभा हुआ था, यानी ये सही में नहीं, गधा तो योजना बनाई थी। तो बाघ ने कहा, तो दिखाओ कहाँ चुभा हुआ है, तो मेरे पैर से वह कांटा निकल निकाल लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि मुझे खाने से वह कांटा आपके गले में फंस जाए। जब मेरे पैर में ही वह इतना पीड़ा दे रहा है तो आपके गले का क्या हाल करेगा। गधे ने बड़े भोलेपन से कहा। तो बाघ ने सोचा, बाघ ने भी कहा, हाँ तुम तू तो ठीक कह रहा है, इधर ला पैर, मैं निकाल दूंगा। तो टीपू ने क्या किया, आगे बढ़ाकर उसे पैर दिखाया। बाघ आंखें जमाकर कांटा देखने लगा। तो टीपू मौका मिलते ही उसने खस कर एक धुलती बाघ के माथे पर जमाई।
तो बाघ वह चीखता हुआ माथा पकड़कर बैठ जाता है। देखिए किस तरह गधे की लात मारने पर गधा ऊपर उठ जाता है और ऊपर उड़कर नीचे गिरता है। तो नीचे गिरकर अपना माथा पकड़कर बैठ जाता है। तब टीपू तुरंत वहां से भाग गया। अब वह बाघ की पकड़ से बहुत दूर था। तो इधर बाघ अपनी बुद्धि को खोस रहा था। धुलती ने उसका जबड़ा हिला दिया था। उसके दो दांत भी टूट गए थे। खून से उसका मुंह भर गया था। पीड़ा से उसकी आंखें मूंदी जा रही थी। बाघ तो बड़ा लज्जित था। गधे ने अपनी बुद्धि बल से बाघ की शक्ति गौण कर दी थी। तो इस पाठ का शिक्षा जो है, इस पाठ पाठ से हमें यह सीख मिलती है कि साहसी बन बनना, मुसीबत में भी धैर्य ना खोना, विवेक से काम लेना। जब हमें मुसीबत आती है तो तब हमें डरना नहीं चाहिए, उसके बदले में हमें साहस से काम लेना चाहिए, धैर्य रखना चाहिए। यही सीख हमें इस पाठ से मिलती है। तो आइए बच्चों, इस पाठ का कुछ शब्दार्थ देखेंगे। तो शब्दार्थ इस तरह है: होश उड़ना, घबरा जाना, विकट, भयंकर, योजना, प्लान, लालच, लोभ, सेवक, दास। और भी कुछ शब्दार्थ किताब में दिए गए हैं, तो उसकी ओर ध्यान दीजिए और उसे भी पढ़िए। तो फिर से हम इस शब्दार्थ को दोहराएंगे। होश उड़ना, घबरा जाना, विकट, भयंकर, योजना, प्लान, लालच, लोभ, सेवक, दास। तो बच्चों, उम्मीद है कि आप सबको यह पाठ समझ में आई होगी। धन्यवाद बच्चों। तो अगले क्लास में और भी नए लेसन के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।